नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सो यार, बहुत सारे बच्चों का ना दिक्कत आ रही है रिपोर्टिंग के अंदर। अभी आप लोगों की रिपोर्टिंग दो दिन और चलने वाली है सारे ही कोर्सेज की। सो अगर आप लोगों को रिपोर्ट करना है कॉलेज के अंदर, आप लोगों को थोड़ी बहुत दिक्कत आ रही है कि पुराने कॉलेज से कैसे पैसे वापस लेने हैं, न्यू कॉलेज के अंदर कैसे आप लोगों को पैसे देने हैं, कितने देने हैं, क्या करना है, सब कुछ आप लोगों को बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। सो पूरा देखना, इस वीडियो को लाइक जरूर करना। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट लॉस के। तो अगर आप लोग रिपोर्टिंग करने वाले हो इस राउंड के बाद, मतलब जो आपको स्पॉट राउंड चल रहा था उसके बाद अब आप लोग रिपोर्टिंग करने वाले हो, या फिर अभी तक आपने रिपोर्टिंग नहीं करी, आप लोग कल और परसों के दिन में रिपोर्टिंग करने वाले हो, सो आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ आप लोगों को कैसे कैसे क्या क्या लेके जाना है। सो इसके अंदर आप लोगों के दो केसेस बनते हैं, या तो आप लोगों को पहले से कॉलेज अलॉट था और अब आप लोगों का कॉलेज अपग्रेड हो गया है, या फिर आप लोगों को अभी तक कोई कॉलेज मिला ही नहीं था जो कि सेकंड कैटेगरी है, उसके अंदर आप लोगों को कोई कॉलेज नहीं मिला था, आप लोगों को पहली बार कोई कॉलेज अलॉटमेंट करी गई है इसी राउंड के अंदर। सो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जिन बच्चों को पहले से ही कॉलेज मिला हुआ था उनको क्या करना है। सो यार देखो, अगर आप लोगों का कॉलेज अपग्रेड हुआ है सो काफ़ी अच्छी बात है, आप लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशन। लेकिन अब आप लोगों को रिपोर्टिंग करनी कैसे है, तो सबसे पहले तो आप लोग अपने ओल्ड कॉलेज से अपने डॉक्यूमेंट्स को रिटर्न ले लो, जो भी ओरिजिनल आपने दे रखे होंगे उनको आप रिटर्न ले सकते हो। एंड इसके अलावा बहुत सारे बच्चों को यही दिक्कत है कि भैया ओल्ड कॉलेज से कैसे पैसे वापस ले। सो ओल्ड कॉलेज आप लोगों को अभी ये बोलेगा कि हम आपको अभी पैसे नहीं दे सकते, थोड़ा टाइम लगेगा। ओल्ड कॉलेज वाले आप लोगों को ज़्यादातर यही बोलेंगे। सो आप लोगों को क्या करना है, वहाँ पे आप लोगों को मतलब एप्लीकेशन दे देनी है, अपनी डिटेल्स दे देनी है बैंक की, और ओल्ड कॉलेज वाले आप लोगों को कुछ टाइम में एक महीने के अंदर अंदर पैसे रिटर्न कर देंगे। डरने की बात नहीं है, वो आप लोगों के पैसे खाएंगे नहीं, वो आप लोगों को रिटर्न कुछ टाइम में कर देंगे। अब भैया हम लोगों को क्या सिक्सटी थाउजेंड का भी कुछ करना है, सिक्सटी थाउजेंड ऑटोमेटिकली सेटल हो जाएंगे। अब बाकी नया कॉलेज जो भी आप लोगों को अलॉट हुआ है, आपका कॉलेज जो भी अपग्रेड हुआ है, उस कॉलेज में आपको जाना है, वहाँ जाके आप लोगों को एक्स्ट्रा फीस पेमेंट करनी है, मतलब सिक्सटी थाउजेंड कट करके जो भी आप लोगों के बनेंगे, जैसे सत्तर हज़ार, अस्सी हज़ार, जो भी आप लोगों के बन रहे होंगे, वो आप लोगों को नए कॉलेज में जाके पेमेंट करनी है। एंड इसके अलावा नए कॉलेज के अंदर दोबारा से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाना पड़ेगा। और इसके अलावा वहाँ पे ये भी हो सकता है कि आपसे नए कॉलेज वाले पाँच हज़ार रुपये एक्स्ट्रा भी मांगेंगे, जो कि अपग्रेडेशन चार्जेस I P के हर साल होते हैं। अब हम लोग जरा बात करते हैं कि जिन बच्चों को अभी अभी कॉलेज अलॉटमेंट करी गई है उनका क्या करना है। सर जिन बच्चों को अभी एकदम अलॉट किया है इसी राउंड के अंदर, एकदम फ्रेशली अलॉट हुआ है कॉलेज, तो उन बच्चों को ये करना है, उन बच्चों को एक लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स लेके जाना है, मतलब सारे ही डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। और इसी के अलावा आप लोगों को वहाँ पे जाके पार्ट अकेडमिक फी, आपकी जो मतलब साठ हज़ार हटा के जो बाकी की फीस होती है ना, वो आप लोगों को वहाँ पे जाके पे करनी है। मान लीजिए कॉलेज की फीस है एक लाख पचास हज़ार रुपये, सो आप लोग उसमें से सिक्सटी थाउजेंड माइनस करके नाइन्टी थाउजेंड रुपये आपको और पे करनी है। मतलब हाँ, डेढ़ लाख रुपये तो किसी कॉलेज की मेरे को नहीं लगता फीस होगी, इसके आसपास ही है, मतलब एक लाख बीस हज़ार तक ही जा रही है, एक लाख पच्चीस हज़ार तक जा रही है फीस, तो मान सकते हैं आप लोग हाँ एक लाख पचास हज़ार का ही एग्जाम्पल था। और अगर आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स के अंदर कोई भी दिक्कत आती है कि भाई हमको कौन से डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं, ओरिजिनल कितने लेके जाने हैं, फोटोकॉपी कितनी लेके जानी है, सो इसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है, आप इस वीडियो को देख सकते हैं जाके। उसके अंदर मैंने प्रॉपरली एक्सप्लेन कर रखा है कि कितने डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं और क्या क्या लेके जाना है, एंड इसके अलावा कितनी फोटोकॉपी और कितनी ओरिजिनल लेके जाने हैं। अगर आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।